जय माता रानी। दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। मैं इस वीडियो में गजलक्ष्मी महालक्ष्मी की कथा पढ़ने जा रही हूँ। गजलक्ष्मी की संपूर्ण पूजा विधि, सारे नियम और पूजन सामग्री के वीडियोस मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड हैं। आप चाहें तो वहां पर विजिट कर सकते हैं और एंड स्क्रीन पर आपको उनकी लिंक भी मिल जाएगी। तो चलिए अब कथा पढ़ना शुरू करते हैं। मैं इसमें पढ़ रही हूँ रानी चोल देवी और चिल्ल देवी की कथा। आप पूजा देखते जाइए और कथा सुनते जाइए। आपको हाथ में चावल और पुष्प लेकर बैठना है। एक समय धर्मराज युधिष्ठिर ने कृष्ण भगवान को प्रसन्न चित्त देखकर कहा, हे त्रिलोकीनाथ, समस्त ऐश्वर्यों के स्वामी, आप कृपा करके कोई ऐसा व्रत बतलाइए जो सब व्रतों में श्रेष्ठ एवं ऐश्वर्य सुख देने वाला हो। व्रत को करके मनुष्य नाना प्रकार के सुख, स्त्री, पुत्र, आयु, महल, हाथी, घोड़ा आदि का फल भोग सके। श्री कृष्ण बोले, हे राजन सुनो, सतयुग में जब वृत्तासुर आदि असुरों ने स्वर्गलोक पर अपना अधिकार कर लिया, तब दुखी होकर इंद्र ने ऐसा ही प्रश्न देवर्षि नारद जी से पूछा था। यह सुन नारद जी बोले, हे देवराज इंद्र, मैं तुमको एक ऐसा उपाय बताता हूँ जो सर्वमंगलकारी है। इस विषय में एक वृत्तांत सुनो। प्राचीन काल में एक बहुत सुंदर अपूर्व नगर था। वहाँ की भूमि बड़ी रमणीक थी। तरह तरह के रत्नों से विभूषित भूमि एवं पर्वत थे। यहाँ सुंदर चंचल नेत्रों वाली स्त्रियों के बाण रूपी कटाक्ष से कामदेव तीनों लोकों को वश में करता था। उस नगर में चारों पदार्थ धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष थे। उसकी विचित्र रचना देखकर विश्वकर्मा जी भी लज्जित होते थे। उस नगर में मंगल सेन नाम का एक राजा राज्य करता था। उसकी चिल्ल देवी और चोल देवी नाम की दो रानियां थीं। एक दिन राजा अपनी प्रिय रानी चोल देवी के साथ अपने महल की छत पर बैठा हुआ था। वहीं से उसने समुद्र के जल से घिरा हुआ एक रमणीक स्थान देखा। उसे देख राजा प्रेमातुर हो अपनी प्रिय रानी चोल देवी से बोला, हे सुमुखे, देखो यहीं पर तुम्हारी प्रसन्नता के लिए नंदन वन को लज्जित करने वाला एक सुंदर बाग लगवाऊंगा। अपनी प्रिया के प्रसन्नार्थ राजा ने बगीचा लगवा दिया। कुछ दिन बाद वह बाग वृक्षों, लताओं, फल फूलों और रंग बिरंगे पक्षियों की चहचहाहट से अपनी अद्भुत छटा दिखाने लगा। एक दिन उस बाग में बड़ा भयंकर प्रलय के समान एक सुअर आया और उसने सारे बगीचे को नष्ट कर दिया। बहुत से बाग के रक्षक भी मार गिराए। कुछ रक्षक उसके भय से व्याकुल हो अपनी जान बचाकर राजा के पास पहुँचे और राजा से सारा हाल कह सुनाया। यह सुन राजा बड़ा कुपित हुआ और सेना से बोला, तुम शीघ्र वहां जाकर उस भयंकर सुअर को मार डालो।
राजा की आज्ञा पाकर सेना चल दी और अपने घोड़े पर बैठकर राजा भी चल दिया। चारों ओर से बगीचे को घेर कर राजा ने सैनिकों से कहा कि जिस मार्ग से सुअर निकल कर भाग जाएगा और उस मार्ग का कोई भी रक्षक उसे न मार सकेगा तो मैं उसका सिर काट डालूँगा। तथा बाग के चारों ओर राजा स्वयं अपना घोड़ा अड़ाकर खड़ा हो गया। देवयोग से वह सुअर राजा से ही निकलकर भाग गया। राजा बड़ा लज्जित हुआ और घोड़े को चाबुक से मारता हुआ उसका पीछा करने लगा। पीछा करते करते वह सिंह, व्याघ्र आदि हिंसक जीवों से युक्त घनघोर जंगल में पहुँच गया। वहाँ ताल तमाल, हिताल शाल, अर्जुन लता आदि के वृक्ष थे। राजा जंगल में चारों ओर उसे देखने लगा। आगे चलकर सुअर राजा के सामने आया। राजा ने देखते ही उसको भाला मार दिया और भाले के लगते ही उस सुअर ने अपना शरीर छोड़ दिया। वह सुंदर गंधर्व शरीर धारण कर विमान में बैठकर अपने लोक को जाते हुए राजा मंगल सेन से बोला, हे पृथ्वीपति, आपका कल्याण हो। आपने मेरा उद्धार किया है। अब मैं आपको अपने शाप की कथा सुनाता हूँ। मैं चित्ररथ नाम का गंधर्व हूँ। एक बार देव समूह में ब्रह्मा जी बैठे हुए थे कि चंचतपुट आदि तालों के साथ मैं सप्त स्वर में गान कर रहा था कि गाते गाते मेरी ताल बिगड़ गई। इस पर क्रोधित होकर ब्रह्मा जी ने मुझे सुअर होने का शाप दिया। फिर प्रार्थना करने पर उन्होंने कहा, तेरा उद्धार धर्मात्मा राजा मंगल सेन के हाथों से होगा। अतः मैं अधर्म योनि को छोड़कर अपने गंधर्व स्वरूप को प्राप्त हो गया हूँ। हे राजन, मैं वरदान स्वरूप देवताओं को दुर्लभ चारों फल, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष का दाता एक व्रत बतलाता हूँ। यह व्रत श्री महालक्ष्मी जी का है। इसके प्रभाव से आप चक्रवर्ती राजा होंगे। अब आप अपनी राजधानी वापस जाइए। नारद जी बोले, हे इंद्र, इस प्रकार कहकर गंधर्व अंतर्ध्यान हो गया। राजा मंगल सेन अपनी राजधानी को वापस लौटे कि मार्ग में उन्हें बगल में मृगचर्म लिए हुए एक ब्राह्मण पुत्र अपनी ओर आता नजर पड़ा। राजा मुस्कुराते हुए उससे बोले, हे बटुक, तुम देवता, दैत्य, गंधर्व हो अथवा राक्षस, इनमें से आप कौन हैं? मुझे सच सच बता दें जो आप इस घनघोर जंगल में आए हैं। यह सुनकर ब्राह्मण पुत्र राजा को आशीर्वाद देते हुए बोला, राजन, मैं आपके ही देश में पैदा हुआ हूँ और आपके साथ साथ ही यहाँ आया हूँ, अतः मुझे यथोचित आज्ञा दीजिए। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे धर्मराज, इस प्रकार उनके पूछने पर राजा ने कहा, हे विप्र, तुम्हारा नाम आज से नूतन होगा। अब तुम किसी सरोवर में से ठंडा जल लाओ। राजा की आज्ञा पाकर वह नूतन राजा को एक सुंदर वृक्ष के नीचे बिठाकर आप घोड़े पर सवार होकर जल की खोज में चल दिया।
आगे चलकर उसने रंग बिरंगे पक्षी देखे। वह पक्षी वहीं पर चल पड़ा। थोड़ी ही देर में वह सरोवर के पास पहुंच गया। यह सरोवर बहुत ही रमणीक था। ऐसा प्रतीत होता था कि यहाँ भगवान विष्णु का ही निवास है। सुंदर सुंदर कमलों से सुशोभित चक्रवाक आदि पक्षियों से युक्त, तेज हवा से उठने वाली लहरों को शांत करने वाला, मीठे जल वाला, महर्षि अगस्त्य की तृषा शांत करने वाला शीतल जल से परिपूर्ण था। वैसे ही वह आगे बढ़ा कि उसका घोड़ा कीचड़ में फंस गया। अतः वह घोड़े से उतरकर सरोवर के चारों ओर देखने लगा। समीप ही उसने सुंदर सुंदर वस्त्राभूषणों से सुसज्जित मृगनयनी स्त्रियों को देखा, जो मधुर ध्वनि से मंगल गान करती हुई पूजा कर रही थीं। नूतन अपने दोनों हाथ जोड़े स्त्रियों के पास जाकर विनम्र भाव से बोला, हे माताओं, सच मुझे बतावें। नूतन की मधुर वाणी सुनकर वे बोली, हे विप्र, भक्ति भाव से श्रद्धायुक्त होकर सुनो। जो भगवती माया, प्रकृति और शक्ति नाम से प्रसिद्ध हैं, हम उसी महालक्ष्मी का व्रत कर रही हैं। उसी प्रकार की कथा तुम भी सुनो। हे ब्राह्मण, यह व्रत भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से आरंभ होता है। इस दिन प्रातःकाल उठकर सोलह बार हाथ पांव मुंह धोकर सोलह धागों से युक्त एक डोरी यानी कि कलावा लेकर उसमें सोलह गांठ लगावें और चमेली के पुष्प, कपूर, धूप आदि सुगंधित पदार्थों से प्रत्येक गांठ की पूजा करें और ओम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र से सोलह बार अभिमंत्रित कर श्री लक्ष्मी जी से प्रार्थना करें। हे महालक्ष्मी, आप हमें धन धान्य, पृथ्वी, धर्म, कीर्ति, आयु, यश और और शोभा, यश तथा हाथी घोड़े पुत्र दो। हे विप्र, इस प्रकार ध्यान करते हुए उस सूत्र को पुरुष अपने दाहिने अंग में और स्त्री अपने बाएं अंग में धारण कर सोलह दूब के पौधे और अक्षत लेकर कथा सुने। इस प्रकार भादो सुदी से लेकर अश्विन वदी अष्टमी तक नित्य प्रति कथा सुननी चाहिए। इसके पश्चात अष्टमी के दिन रात्रि के समय जितेंद्रिय व्रतकर्ता को स्नान कर श्वेत वस्त्र धारण कर पूजा गृह में जाना चाहिए और पूर्व की ओर मुख करके पवित्र आसन पर बैठकर सफ़ेद मोतियों से युक्त अष्टदल कमल बनावें। उस पर कमलासन मंद मंद मुस्कान करती हुई शरद चंद्र के तुल्य कांतिवान चतुर्भुजी दोनों हाथों में कमल लिए हुए श्वेत वस्त्र धारिणी आभूषणों से विभूषित अभय वर देने वाली दोनों ओर हाथियों की सूंड के जल से सींचे जाने वाली श्री महालक्ष्मी जी का ध्यान करके।
कपूर, अगरबत्ती, चंदन से भगवती का आवाहन करें कि हे महालक्ष्मी, भगवान विष्णु के पास से आप यहाँ आओ। आपके लिए ही मैंने षोडशोपचार पूजन सामग्री एकत्रित की है। हे विप्र, इस प्रकार सोलह दिन समाप्त होने पर व्रतकर्ता को श्रद्धानुसार उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन विधि इस प्रकार है। स्वर्ण के पत्र से गऊ को सींग मंडवाकर तथा सोना एवं अन्य वस्त्रादि किसी वेद पाठी ब्राह्मण को दान में दे दें। यदि इतना ना हो सके तो यथाशक्ति द्रव्य दे दें अथवा सोलह ब्राह्मणों को जिमाकर वस्त्र आदि की दक्षिणा दे दें। हे विप्रपुत्र, हमने तुमको सर्वोत्तम व्रत बतला दिया है, जिसके करने मात्र से इच्छित फल प्राप्त होता है। इस व्रत को तुम करो, अपने राजा से कराओ और जो श्रद्धा से करना चाहे उससे भी कराओ। भगवान बोले, हे युधिष्ठिर, इस प्रकार इस व्रत को स्त्रियों के मुख से सुनकर नूतन बड़ा प्रसन्न हुआ और उनको प्रणाम कर अपने घोड़े को कीचड़ में से निकालकर ठंडा पानी पिलाया और कमल के पत्ते का दोना बनाकर उसमें पानी ले घोड़े पर बैठे राजा के पास आया। राजा को जल पिलाकर नूतन बोला, हे राजन, आज मैं यहाँ पर जो कुछ स्त्रियों से सुनकर आया हूँ उसे ध्यान से सुनो। उपरोक्त हाल नूतन ने राजा को सुना दिया। उस व्रत को नूतन और राजा दोनों ने किया। तदुपरांत राजा ब्राह्मण को साथ ले घोड़े पर सवार हो अपने नगर को चल दिया। राजा का आना सुनकर सब नगरवासी बड़े प्रसन्न हो गए और भेंट आदि वस्तु लेकर बाजे के साथ राजा की अगवानी करने चल दिए। चारों ओर घंटा और घड़ियालों के स्वर होने लगे। ऐसा मालूम होता था कि खुशी के मारे सारा नगर नाच रहा है। सोलह श्रृंगार किए गजगामिनी स्त्रियां भी मंगल गीत गाती हुई राजा की अगवानी को आईं। नगरवासियों द्वारा सत्कार किया गया। राजा ब्राह्मण कुमार नूतन के साथ घोड़े पर से उतरकर अपने महल में रानी चोल देवी के पास गया। रानी चोल देवी राजा के हाथ में सूत्र बंधा देखकर क्रोधित हुई, परंतु क्रोध को छिपाकर विचार करने लगी कि राजा शिकार के बहाने किसी अन्य स्त्री से प्रेमालाप करने लगा है। इसी कारण इसकी बाह में उस स्त्री ने अपने सौभाग्य के लिए यह डोरा बांधा है और साथ ही मुझे देखने के लिए इस ब्राह्मण को भेजा है। अतः क्रोधित हो उसने डोरे को राजा की बाह से तोड़कर फेंक दिया। राजा उसकी करतूत न समझ सका, क्योंकि वह सेवकों तथा मंत्रियों को जंगल का सारा हाल बता रहा था। उसी समय राजा की दूसरी रानी चिल्ल देवी की एक दासी राजा को देखने वहां आई। उसने भूमि पर पड़े उस डोरे को उठा लिया और उस ब्राह्मण से डोरे के बारे में सारा विवरण पूछा। दासी ने सारा विधान जानकर स्वामिन चिल्ल देवी से जाकर कहा और वह राजा का सूत्र भी दे दिया। रानी ने उसी समय नूतन को बुलवा भेजा और उसके बतलाए गए व्रत को विधान सहित करने लगी। भगवान बोले, हे पांडुनंदन युधिष्ठिर, एक वर्ष बीतने पर लक्ष्मी पूजन की याद आई। राजा ने अपनी बाह में बंधे सूत्र को न देखा तो अपार चिंता में डूब गया। नूतन ने रानी चोल देवी द्वारा उसे तोड़े जाने का सारा हाल राजा को बता दिया। यह सुनकर राजा क्रोधित हो गया और रानी चोल देवी से बोला, अरे दुर्बुद्धे, अब मैं तेरे महल में लक्ष्मी पूजन ना करके रानी चिल्ल देवी के महल में लक्ष्मी पूजन करूँगा। यह कहकर राजा चिल्ल देवी के महल को चला गया। इसी बीच लक्ष्मी जी बुढ़िया का रूप बनाकर परीक्षा लेने के लिए रानी चोल देवी के घर गई। रानी चोल देवी उसका निरादर करते हुए बोली, अरे दुष्ट, तू कौन है? मेरे घर कैसे आई? चल भाग यहाँ से। इस प्रकार लक्ष्मी जी रानी चोल देवी से अपमानित होने पर उसे शाप देती हुई बोली, मूर्ख, तूने मेरा अपमान किया है, अतः सुअरमुखी हो जा और आज से इस मंगलपुर का नाम कोल्हापुर हो जाए। फिर वृद्धा रूपी लक्ष्मी जी वहाँ से चलकर परीक्षा लेने के लिए चिल्ल देवी के महल में गईं। वहाँ रानी ने उसका बड़ा सम्मान किया। रानी से सम्मानित होकर लक्ष्मी जी ने वृद्धा का रूप त्याग कर साक्षात अपना लक्ष्मी स्वरूप धारण कर लिया। यह देखकर रानी चिल्ल देवी ने लक्ष्मी जी को साष्टांग प्रणाम कर बड़े प्रेम से नाना प्रकार से उनका पूजन किया। भगवती लक्ष्मी चिल्ल देवी से प्रसन्न होकर बोली, हे चिल्ल देवी, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, मनचाहा वरदान मांग लो। चिल्ल देवी बोली, हे सुरेश्वरी कमलासन अम्बे, जो भी प्राणी इस व्रत को करे और जब तक चंद्र सूर्य आकाश में रहें तब तक आप उसके घर को ऐश्वर्य से और संपूर्ण रखें, उसके घर में आप सदैव विराजमान रहें। वह मेरे पति सहित आपकी ये कथा सारी पृथ्वी पर विख्यात हो। हे धर्मराज, रानी से भगवती लक्ष्मी ये तथास्तु कहकर वहीं से अंतर्ध्यान हो गईं। हे धर्मराज, रानी से भगवती लक्ष्मी तथास्तु कहकर वहीं अंतर्ध्यान हो गईं। इसके पश्चात राजा मंगल ने रानी चिल्ल देवी के साथ बड़ी श्रद्धा से पूजन और व्रत किया। दुराचारिणी रानी चोल देवी ईर्ष्यावश होकर रानी चिल्ल देवी के महल में जाने लगी और वहां बैठे पहरेदारों ने उसे अंदर जाने से रोक दिया, क्योंकि लक्ष्मी के शाप के कारण वह सुअर के समान दिख रही थी, रानी दिखलाई नहीं देती थी। तब वह दुखी होकर जंगल में महर्षि अंगिरा के पास गई। उसकी यह दशा देखकर मुनि अंगिरा ने अपनी ज्ञान दृष्टि द्वारा उसकी सारी बातें जान ली। तब मुनि ने लक्ष्मी जी के कुपित होने का कारण पूछा और स्वयं तब मुनि ने लक्ष्मी जी के कुपित होने का कारण उससे कहा और स्वयं श्री लक्ष्मी जी से उसके अपराध की क्षमा याचना कर उससे श्री लक्ष्मी जी का व्रत और पूजन करवाया। व्रत के प्रभाव से वह रानी पुनः अपने लावण्यमय रूप को प्राप्त कर कीर्ति पाने लगी। तदनंतर उसी वन में राजा शिकार खेलने को गया। वहाँ मुनि अंगिरा की कुटी में रूप लावण्य से युक्त उस अनुपम देवी को देखकर राजा मंगल बोला, हे महर्षि, यह अपनी सुंदरता से इस वन को प्रकाशमान करने वाली स्त्री कौन है? इसका कारण मुझसे कहो। राजा की बात सुनकर महर्षि अंगिरा ने उसकी सारी कथा सुनाकर रानी चोल देवी उसे सौंप दी। राजा प्रसन्नचित होकर रानी चोल देवी को साथ लेकर अपनी राजधानी आया और रानी चिल्ल देवी सहित पृथ्वी के नाना प्रकार के भोग भोगने लगा। दोनों रानी बड़े प्रेम से मिलकर राजा की सेवा करने लगी। राजा मंगल पृथ्वी के समस्त सुख भोग कर अंत में स्वर्ग को गया और मंगल नक्षत्र नाम से विख्यात हुआ। नारद जी बोले, हे इंद्र, समस्त व्रतों में श्रेष्ठ श्री महालक्ष्मी जी का व्रत मैंने तुमसे कहा है। जो व्यक्ति इस व्रत को करेगा वह धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष चारों पदार्थों का भागी होगा। अतः तुम भी इस व्रत को करो जिससे धन, धान्य, भूमि, कीर्ति, आयु, यश, शोभा, घोड़ा, हाथी, पुत्र, पौत्रादि प्राप्त हों और तुम्हारी कीर्ति फैलती रहे। इंद्र नारद जी को प्रणाम कर अपने लोक को गया और व्रत किया। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे युधिष्ठिर, नारद जी से देवराज इंद्र द्वारा पूछे गए श्रेष्ठ व्रत को मैंने तुम्हें बता दिया, जो सांसारिक व पारलौकिक सुखों को देने वाला है। इति श्री भविष्योत्तर पुराणांतर्गत श्री महालक्ष्मी व्रत कथा समाप्त। अब हाथ में लिए पुष्प और चावल लक्ष्मी जी को अर्पित कर देना है और इसके बाद हवन कर आरती करना है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर करने बिना बिल्कुल मत जाइएगा। वीडियो को लाइक शेयर करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी ज़रूर लिखिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता लक्ष्मी। माता लक्ष्मी की कृपा आप सब पर बनी रहे, वह आपके भंडारे भरे रखें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेती हूँ। जय माता दी।